लर्निंग मंत्रा के आनलाइन पार्चाला में आप लोग का श्वागत है। के मैक्यावली ने जहाँ पर केवल राष्टी राजनीत की बात किया। कौटिली से भी पूर आचार मनु के द्वारा पुर्रा संबन्ध के उपर बात किया गया था, परंत इसपस रूप में विदेशनीत का बढ़न कौटिली के अर्शास में प्राप्त होता है, इसी विदेशनीत के अंतर गयत कौटिली के द्वारा अपने पुष्टक और शास में दो मुख सिध्धान्तों का प्रचपादन किया गया, एक का नाम है मंदल सिध्धान्त और दूसरे का नाम है साड गुडिय का सिध्धान्त, साड गुडिय सिध्धान्त को शा गुणों वाली इसे शा गुणों वाली विदेशनीत भी कहते हैं, कौटिल के द्वारा मंदल सिध्धान्त का बर्लन करते हैं, बतलाया गया कि मंदल का अर्थ होता है राजाओं का स्वमूह, का इस राजाओं के स्वमूह में केंद्र में जो राजा रहता है, उसे बिजी गीशू कहा जाता है, बिजी गीशू का अर्थ है बिजय की इच्छा रखने वाला, काउटल ने इस बात को कहा कि मंदल सिध्धान्त केंद्र में जो राजा होता है, वह बिजी गीशू है, पराक्रमी है और वह अपने स्वमूराज की सीमाओं के विस्तार की इच्छा रखता है, वह एक ऐसा राजा है जो राज की सुरच्छा के प्रत लेरंतर प्रयत नसीर लहता है, वह बिजी गीशू राजा के पास में जो राज होता है, उसे आरी कहा जाता है, और आरी के बगल में जो राज होता है, उसको मित्र कहते हैं, आरी मित्र के पास में जो रहता है, वह आरी मित्र कहलाता है, वह क्या कहलाता है, आरी मित्र, काउटिल के द्वारा इस बात को बतलाया गया कि जिन राज्यों की शेमाएं एक दूसरी के साथ मेल खाते हैं परंपरा गत्रूपने वे एक दूसरी के शत्र होते हैं अगर आधनिक अंतरास्ती राजनीत के संदर में इस बात को समझें तो भारत का चेन परोसी राज्य है जिसकी स्रीमाएं मिलती हैं भारत का परोसी राज्य पाकिस्तान है जिसकी स्रीमाएं भारत के साथ मिलती हैं भारत के परंपरा गत्रूपने निरंतर बने हुए हैं और उनके साथ स्रीमा शम्मंधी विबाद बना रहता है यह और अरी के बगल में जो रहता है वह विजगिश राजा का मित्र हो जाता है और उसके समीप में रहने वाला राजा अरी का मित्र कहलाता है माने दुश्मन राज का मित्र कहलाता है कौटिल के द्वारा आपने मंडल सिधान्त के अंतरगत कुल बारह कुल बारह राजाओं के सम्ह की बात की गई आपकी एक्जाम में यह सवाल भी पूछा गया कौटिल के मंडल सिधान्त में कुल कितने राजा है कौटिल के मंडल सिधान्त में कुल बारह राजा आते हैं जिसका बैडन कौटिल के द्वारा अपने मंडल सिधान्त में किया गया मंदल सिधान्त के उपरांद कौाटिल के द्वारा इस बात काफी वाइडन किया गया के राजा के द्वारा साम, दाम, दंडे और भेद के नीत का परचालन करते हैं छागुणोंवाली विदेश नीत का और सक्ता नुशाद पालन करना चाहिए कौटिल का या सिधान पूंटया यथार्थवादी है और अंतरास्ति राजनीत के बरतमान कई सिधानतों के साथ भी मेल खाता है अगर इसको महान यथार्थवादी चिंतक मार्गिन्थाओ के साथ भी जोड़ें तो यह कोई अत्सयोक्ति नहीं होगी क्योंकि मार्गिन्थाओ के द्वारा भी कहा गया है कि विदेश नीत का अमूल आधार रास्ति हित है और मार्गिन्थाओ के इस विदेश नीत के रास्ति हित वाली बात को आप प्राचीन भार्थी चिन तक कौटिल के साथ गुड़ी के नीत में दिखलाई पड़ता है जिसमें उसने कहा कि आवस्षिक्ता अनुशार परिस्ति के अनुशार राजा के द्वारा छा गुणों वाली विदिश नीत का अनुशरण करना चाहिए आप यहां पर आपको सम पजना है कि यह च्छा गुणों वाली विदिश नीत में उसके द्वारा किन बातों का जिक्र किया गया पहला है संध कि दूसरा है कि भिग्र है कि संध भिग्र है कि एयान कि आशन कि आशन कि आशन संस्रय एवं द्वैधी भाव द्वैधी भाव आप यहां पर समझना है कि आखर संध क्या है कौटल के द्वारा बिजगी सुराजा की तो बात की गई परंद यह बिजगीश प्रतेक बारा अराजाओं के समुह का केंदरी राजा है और उसको अपने राज को सफल बनाने के लिए छा गुणों की विदेशनीत का पालन किस प्रकार से करना चाहिए उसने कहा कि संध का सामान यर्थ है समझावता करना यज राजा सत्र राज के तुलना में अपने आपको कमजूर पाता है तो उसको संध कर लेना चाहिए और जब वह सक्तिसाली हो जाए तब आउस राज के साथ पुनह आपने नए तरीके से संबंध का निर्मान करना चाहिए इसलिए संध का उद्देश है आपने आपको राजा के द्वारा सक्तिसाली बनाना बिग्रह का अर्थ होता है यद्ध यदि राजा सक्तिसाली है तो उसके द्वारा यद्ध के नित का अनुशरण किया जा सकता है यान का अर्थ होता है वास्तविक आक्रमन वास्तविक आक्रमन करने से पूर राजा के रवारा शत्रुदेश की सक्त का आकलन करना आउस्षिक है शत्रुदेश की सक्त का आकलन करके वह इस बात से संतुस्त हो जाए कि यदि आक्रमन करते हैं तो हमारी जीत होगी तभी उसे वास्तविक रूप में आक्रमन करना चाहिए यहां इस मरणी बिंदुया है कि विग्रह और यान में केवल मात्रात्मक अंतर ही पाया जाता है इसमें केवल मात्रात्मक अंतर ही पाया जाता है क्योंकि इध का मतलब है तैयारी करना अर्यान का अर्थ है बाश्टomedik रूप में आक्रमन कर देना आशन को तटस्थता कहते हैं कि अपने आपको अलग रख लेना अलग रखने का अर्थ है कि यद आपकी शक्त छीन है तो उस समय अंतरास्ते राजनीत में अपने आपको अलग ठलग रखना तब तक अलग ठलग रखना आवस्चिक है जब तक कि वह राजस्च शाली न हो जाए संस्रे का आर्थ होता है शहारा लेना शहारा लेना शहारा लेने का आर्थ है कि एक राज यद शक्त की तुलना में कमजोर है तो अपने शक्त की दाफा करने के लिए वह किसी अपने मित राज का शहारा ले ले ताकि वह और भी अधिक शाली बन जाए इसको शहारा लेना कहा दोएदी भाव का अर्फ होता है दो गुणों वाली दो गुणों वाली विदेश नीत का अनुसरण करना कौटिल ने राजा को सलाह दिया कि राजा को एक साथ किसी एक राज के साथ संध के तत्व का अनुपालन करना चाहिए तो किसी अन्य राज के साथ उसे यद्ध की नीत का भी अंसरण कर लेना यह तारकिक माना जाता है कहा कि जैसी आवशक्ता हो वा अपने राज्टी हितों के अन्सार राज की सुरच्छा को देख कर एक राज के साथ सत्रुवत समंद और दूसरे राज के साथ मित्रुवत समंद को लागू कर सकता है इस प्रकार से अगर कौटिल के विदेशनीत का तथ्यात्मक आगुणात्मक मुल्यांकन करें तो आपको यह बात मालूम होगा कि जिस विदेशनीत के तत्व आज अंतरास्ती राजनीत में क्रियान वित हैं उनका आधार आचार कौटिल के राजनीतिक चिंतन में दिखलाई पड़ता है विशेश कर्चा गुणों वाली विदेशनीत के अंतरगर आग कहा है कि राजा के दवारा आपने राश्ती हितों के लिए कुछ भी करने को सदयों तैयार रहना चाहिए बच्चों देखें ये तो हमनों का कौटिल के विदेशनीत का एक संशित अध्यन है इसको आपने पढ़ा हमारे आनलाइन क्लाश में आडमेशन एक जुलाई से स्टार्ट हो रहा है दिए गए नंबर पर आप काल और वार्टसप करके संपोन विस्त्रिक जानकारी हासिल कर सकते हैं आज का यह क्लाश हमनों का यहीं तक है आप लगातार देखते रहें लर्निंग मंत्रा के आनलाइन पार्शाला को अगले वेडियो में हम लोग फिर मिलते हैं तब तक के लिए जैहन्द